तीन चीज़ से हम आज मिठाई बनाएँगे और तीन चीज़ सबके घर में होता है, दूध, चीनी, नींबू। Welcome back to my channel. तो आज मैं आप सभी के लिए Rasmalai का रेसिपी लाई हूँ, जो बहुत ही इजी है। कुछ नहीं करना आपको, एक पतीला लेना है, भगोना, कढ़ाई, जो भी घर में आप ले लीजिए। उसमें दो लीटर दूध को अच्छे से खौला लीजिए, गर्म कर लीजिए और उसमें डाल दीजिए Vinegar. Vinegar है तो डालिए, नहीं है तो नींबू का रस तो होगा ही। तो बस नींबू का रस इसमें डाल दीजिए। जैसे ही ये खौल के अच्छे से पक जाएगा, मतलब फट जाएगा, तो बस इसको छान लेना है। छानने के लिए आपके घर में अगर रुमाल है उसको ले लीजिए, नहीं तो आपको धोती का कपड़ा होगा वो ले लीजिए, नहीं तो कॉटन का कोई भी कपड़ा है उसको ले लीजिए और उसमें डाल दीजिए फटा हुआ जो भी दूध है और छान लीजिए। इसका रस, इसका जो पानी है उसको अच्छे से निकाल लीजिएगा। निकालने के बाद क्या करना है हमें कि ठंडा पानी में हमें जो छेना हमने फाड़ा है उसको धो लेना है, क्योंकि जो नींबू या जो Vinegar हम डालते हैं उससे खट्टापन रह जाता है, तो उससे थोड़ा टेस्ट में चेंज हो जाएगा। तो इसमें ठंडा पानी डालकर अच्छे से इसको धो लेना है। तो इससे दो काम होगा, खट्टापन भी चला जाएगा और आ, हमारा जो पनीर है वो भी ठंडा हो जाएगा। और इसको अच्छे से निचोड़ के जो इसका जो पानी है उसको अच्छे से हम निकाल लेंगे। इतना थोड़ा सा भी पानी नहीं रहने देना है, अच्छे से आपको निचोड़ लेना है। जितना अच्छा हो सके, जितना पानी आप निकाल सकते हो उसको अच्छे से निकाल लीजिए। कुछ नहीं करना, बड़ा सा परात ले लेना है, जो भी बड़ा बर्तन है आपके पास उसको लेकर, और जो हमारा तरहत्थी होता है ना हाथ से, उसको अच्छे से हम इसको मसल लेंगे। इतने अच्छे से मसलना है, मतलब अच्छे से से आ, मिक्स करना है। 10 से 15 मिनट अच्छे से मिक्स करके इसका हम सॉफ्ट कर देंगे। अच्छे से जब सॉफ्ट हो जाएगा तो हम इसको गोल आ, गोल गोल बनाकर थोड़ा सा अच्छे से हल्के हाथों से दबाकर इसको चपटा कर देना Rasmalai के शेप में। आप चाहे तो इसको लंबा भी कर सकते हैं, जो भी शेप देना आप दे दीजिए। है तो ये छेना ही बनने वाला है, Rasmalai ही, शेप से तो कोई फ़र्क पड़ने वाला है नहीं। तो आपको जो भी शेप में तैयार करना है आप उसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। एक कढ़ाई में ले लीजिए आप पानी, डाल दीजिए चीनी, ये दो cup पानी तो दो cup चीनी डालकर अच्छे से इसको उबलने दीजिएगा। जैसे ही सीरा तैयार हो जाएगा तो जैसे हमने जो पनीर पनीर का जो हमने बॉल तैयार किया था छोटे छोटे शेप में गोल जो भी, उसको हम डाल के इसको पका लेंगे। कम से कम इसको 10 से 15 मिनट हमें पकाना है। तो इसको सभी को डालकर इसको ढक दीजिए। कम से कम 10 से 15 मिनट इसको पकने दीजिएगा, तभी इसका जो रस है अच्छे से घुस जाएगा इसके अंदर और ये जो हमारा Rasmalai वो फूल के बड़ा हो जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसको हम अलग से एक बाउल में निकाल के रख देंगे, फूलने देंगे। जैसे इसका रस निकल रहा है ना वैसे एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। उसके बाद हमें फिर से एक कढ़ाई लेना है, उसमें दूध डाल देंगे। एक लीटर या डेढ़ लीटर आप दूध डाल दीजिए, उसको अच्छे से पकाते रहिए जब तक ये थोड़ा ठीक ना हो जाए, जैसे गाढ़ा ना हो जाए, तब तक हमें इसको पकाते रहना है।
और रसमलाई में आप देखते होंगे पीला कलर हो जाता है तो आप चाहे तो Food colour भी डाल सकते हैं। अगर नहीं हो Food colour तो आप थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल दीजिए। थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाल दीजिएगा तो इसमें कलर चेंज हो जाएगा। आप चाहे तो Food colour यूज कर सकते हैं। और चीनी डाल दीजिएगा मीठे के हिसाब से, जितने आपके पास दूध है उस हिसाब से आप चीनी डालकर अच्छे से इसको तब तक पकाइएगा जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। और जो हमने अभी जो मिठाई तैयार किया था उसका रस है उसको निकाल लेंगे, अच्छे से गार कर रस निकाल कर उसके बाद जो हमने अभी जो दूध का rabdi तैयार किया उसको हम डाल देंगे इस पर और ड्राई फ्रूट से सजा देंगे। रेसिपी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।